Hello students, I am your math teacher. Again I am here to teach you your math subject. Today I am going to teach you your 10th chapter at our point. In my this video I explain your topic clear uh, killer lizard. इस वाले टॉपिक में मैं आपका ये जो किलर लिजार्ड वाला टॉपिक है उसे मैं एक्सप्लेन करूँगी। So let's start. A lizard move from one hole to another. यहाँ पे आप देख रहे हो कि कुछ होल्स बने हुए हैं जिसमें ये जो लिजार्ड है वो वन होल से दूसरे होल में क्या करता है, मूव करता है। As it moves it its insects hidden in the hole. जैसे ही ये इस होल में जाता है इसमें जितने भी सारे इंसेक्ट्स हैं उन्हें वो क्या करता है, खा जाता है। लाइक यहाँ पे आप देख रहे हो कि नंबर्स लिखी हुई हैं, ये नंबर्स इंसेक्ट्स की हैं। मीन्स कि ये वाले होल में कितनी इंसेक्ट्स हैं, सिक्स हैं, इसमें थ्री हैं, इसमें फाइव है, इसमें नाइन, इसमें एट, इसमें एक भी नहीं है, इसमें वन एंड इसमें टू। तो ये सारे ही होल्स में यहाँ पर ये नंबर्स लिखे हुए हैं, मीन्स कि कौन से होल में कितनी इंसेक्ट्स हैं। The number of insects in each hole is shown, जैसा कि यहाँ पे दिखाया गया है। The lizard can move only along the lines. ये जो लिजार्ड है वो सिर्फ लाइंस के अकॉर्डिंग ही मूव कर सकता है। मीन्स कि ये सिक्स पे जा सकता है, थ्री पे जाता है और फिर एट पे जा सकता है। ये सिक्स से डायरेक्ट एट पर नहीं जा सकता बिकॉज यहाँ पर लाइन ड्रॉ नहीं है। Starting from the blue hole in the picture the lizard goes to three holes to eat eighteen insects. यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये जो ब्लू होल्स बनी हुई हैं उसमें से लिजार्ड जो है वो निकल कर सिर्फ थ्री होल्स में ही जा सकता है एक टाइम पे इंसेक्ट्स को खाने के लिए। मीन्स कि अगर वो चाहे तो सिक्स के साइड जाएगा तो सिक्स थ्री एट या फिर सिक्स थ्री फाइव या फिर सिक्स थ्री नाइन ऐसे जा सकता है, बट वो एक टाइम पे सिर्फ थ्री होल्स में ही जा सकता है इंसेक्ट्स को खाने के लिए। This is the path the lizard takes. यहाँ पे आप देख रहे हो कि उसका पाथ दिया हुआ है कि वो 18 इंसेक्ट्स कैसे खा सकता है। तो इसके लिए वो पहले 8 पे जाता, फिर 1 पे, फिर 9 पे। सो 8 एंड 1, 9 एंड 9, तो टोटल यहाँ पे कितने इंसेक्ट्स हो गए, 18 हो गए। नेक्स्ट है what path can the lizard take to eat 12 insect. वो कौन सा रास्ता होगा जिस पे इंसेक्ट जाएगा तो वो 12 इंसेक्ट्स, सॉरी कौन से पाथ पे लिजार्ड जाएगा कि वो 12 इंसेक्ट्स जो है वो खा सकता है। तो अगर लिजार्ड पहले टू पर जाए, फिर वन पर जाए और फिर वो नाइन पे जाए तो वो क्या कर सकता है, ट्वेल्व इंसेक्ट्स खा सकता, because two and one three and nine total कितने हो जाएंगे, ट्वेल्व। नेक्स्ट है what path can the lizard take to eat twenty insects. Twenty insects खाने के लिए लिजार्ड जो है वो कौन सी पाथ पे जाएगा, तो वो सीधे पहले एट पे जा सकता है, फिर नाइन पे जा सकता है और फिर थ्री पे जा सकता है, या फिर एट थ्री और नाइन पे इस तरीके से भी जा सकता है, बिकॉज एट नाइन और थ्री को जब हम ऐड करेंगे तो टोटल हमारा क्या होगा, ट्वेंटी होगा। नेक्स्ट है this time the lizard goes to four holes to eat insects. इस वाले टाइम पे जो लिजार्ड है वो फोर होल्स में जाता है, मीन्स कि वो एक टाइम पे फोर होल्स में जाकर इंसेक्ट्स खा लेता है। What path does the lizard take to eat eighteen insects? तो वो एटीन इंसेक्ट्स के लिए कौन सी पाथ पे जाएगा? तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि पहले ये सिक्स पे जा सकता है, फिर थ्री पे जा सकता है, तो सिक्स एंड थ्री हो जाएँगे नाइन, और फिर वो एट पे जाएगा और फिर वन पे जाएगा, तो ये टोटल फोर होल्स हो गए और ये ऐड करने पे टोटल कितने हो जाएँगे, एटीन। नेक्स्ट है what path does the lizard take for twelve insect. वो कौन सा होगा जिसमें वो ट्वेल्व इंसेक्ट्स खा सकता है बट उसके लिए उसे फोर होल्स में जाने हैं। तो वो पहले टू पे जाएगा, फिर वन पे जाएगा, फिर ज़ीरो में जाएगा, फिर नाइन में जाएगा। तो ये टोटल भी ऐड करने पे क्या हो जाएँगे, ट्वेल्व होंगे। तो वो इस तरीके से ये सारे इंसेक्ट्स को क्या कर सकता है, खा सकता है। नेक्स्ट है play time. Samina and Sadiq are now playing another game on the board of heads and tails. यहाँ पे आप देख रहे हो कि एक बोर्ड दी गई है, इसमें सादिक जो है वो हेड और टेल वाली एक दूसरी गेम खेलते हैं। They throw two dice and add the number to get their points. इसके लिए वो दो डाइस को एक साथ उछालते हैं और उनके जो भी पॉइंट्स आते हैं उन्हें वो ऐड करते हैं। You too can play this game. तुम भी इस तरीके का गेम खेल सकते हो। Throw your dice and write your point, see who is the first to reach home. और वो बताना है कि कौन जो होगा वो पहले जाएगा। तो इसके लिए आपको जो वो लूडो का या फिर स्नैक लैडर वाला आता है उसका आप यूज़ कर सकते हो खेलने के लिए। और या फिर इस वाले में भी आपका एक गेम से रिलेटेड ही दिया हुआ है पेज नंबर सेवेंटी सिक्स पे लिजार्ड वाला, जिसमें आप क्या कर सकते हो, टू डाइस को थ्रो कर सकते हो। और फिर उसके बाद जैसा कि मैं आपको इस पेज पे दिखा देती हूँ, ये जो आपका लिजार्ड वाला दिया हुआ है ना ये नंबर्स, तो इसमें आप ये गेम खेल सकते हो। टू डाइस को थ्रो करोगे, मीन्स कि अगर एक पे टू आते हैं, दूसरे पे अगर थ्री आता है, तो ये टोटल आपके कितने हो गए, फाइव आ गए। तो यहाँ पे आप one two three four five सीधे फाइव पर आ सकते हो। इसी तरीके से जो सेकंड प्लेयर होगा, अगर वो टू डाइस को थ्रो करता है और एक पे फोर आता है और दूसरे पे अगर सिक्स आ जाता है, तो वो वन टाइम पे टेन में जाएगा, यानी कि वो सीधा कहाँ चला आएगा, टेन पे चला आएगा। और इस तरीके से जो भी सबसे पहले लास्ट वाली नंबर पे पहुंचेगा वही उस गेम को क्या करेगा, जीत जाएगा। तो इस तरीके से आप ये गेम खेल सकते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हो कि ये जो आपका पेज नंबर 82 पे जो आपका टॉपिक दिया हुआ था किलर लिजार्ड, उसका क्वेश्चन जो है वो मैं यहाँ पे सॉल्व कर दी हूँ। आपको भी ऐसे ही कॉपी में नोट करके सॉल्व कर लेना है। फर्स्ट क्वेश्चन है what path can the lizard take to eat twelve insect, so two one and nine. Second है what path can the lizard take to eat twenty insects, so eight plus three plus nine is equal to twenty. Next है what path does the lizard take to eat eighteen insects, तो यहाँ पर ये वाली पाथ पे वो ले सकता है। लास्ट है what part does the lizard take to twelve, तो ये लास्ट का आपका आंसर है टू वन ज़ीरो नाइन। तो ये सारे ही क्वेश्चंस आपको नोट कर लेने हैं और साथ में ही उसके आंसर भी लिख देने हैं। यहाँ पे जो आपके आंसर्स थे वो मैं नीचे लिख दूँ, बट आपको यहाँ पे ये क्वेश्चंस के साथ में ही लिखने हैं। I hope you all understand. Thank you.